Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी Homeopathic medicine के बारे में आपको जानकारी दूंगा जो कि आपके throat infection के लिए, गले में अगर आपको बार-बार इन्फेक्शन होता है, चाहे वो Tonsilitis की प्रॉब्लम होती है, लेरेंजाइटिस की प्रॉब्लम होती है या फेरेंजाइटिस की प्रॉब्लम होती है और ये बार-बार होते जा रहा है, आप बहुत सारी मेडिसिन खा रहे हैं लेकिन फिर भी आपको आराम नहीं लग रहा है, तो आज मैं आपको हेपेटिका नाम की Homeopathic medicine के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका नाम ऐसा लगता है कि लीवर के लिए ये दवा है, लेकिन ये throat infection या आपके गले में जो समस्याएं हैं उनके लिए ये बहुत ही इफेक्टिव दवा है। तो आज हम हेपेटिका नाम की Homeopathic medicine के बारे में आपको जानकारी देंगे। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूं और उसको देखने के लिए आपको subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मुझे मेल कर सकते हैं। दोस्तों, मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूँ, ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है और ना ही मैं किसी को मेडिसिन भेजता हूँ। तो आप मैसेज सेक्शन में अगर कोई फेक अकाउंट से आपको मैसेज आए कि इस नंबर पर संपर्क कर लें आपको दवा मिल जाएगी या डॉक्टर विक्रम से आपको कंसल्टेंसी मिल जाएगी, तो वो फेक है, वो मैं नहीं हूँ। तो आप मुझे ईमेल ही कर सकते हैं। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं और आज की दवा है हेपेटिका। दोस्तों, हेपेटिका लीवर वॉट नाम के पौधे से इस मेडिसिन का मदर टिंचर बनाया जाता है और ये पौधा आपको नम एरिया में मिलेगा, मतलब जहाँ पर पानी ज़्यादा रहता है, नदी के किनारे, तालाब के किनारे ये पौधा मिलेगा और बहुत ही खूबसूरत पौधा रहता है और ये हमारे लीवर जैसा दिखता है, इसीलिए हम इसे हेपेटिका नाम से बोलते हैं। हालांकि लीवर के लिए इफेक्टिव मेडिसिन नहीं है, ये throat infection के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव दवा है। तो हेपेटिका के सबसे पहले मैं आपको एक्शन बताऊंगा कि ये हमारे शरीर पर असर कैसे करता है, क्या करता है। उसके बाद मैं इसके सिम्टम्स बताऊंगा, लक्षण बताऊंगा कि कौन-कौन से लक्षण में आप इसको यूज़ करना चाहिए आपको, और लास्ट में ये बताऊंगा कि आप कौन-कौन सी प्रॉब्लम में इसका उपयोग कर सकते हैं और किस पोटेंसी में कैसे आप इसे यूज़ करें। तो सबसे पहले जानते हैं इसका एक्शन। दोस्तों, हेपेटिका हमारे गले में असर करता है, तीन तरह से असर करता है। एक तो इन्फेक्शन को ठीक करता है, अगर गले में इन्फेक्शन हो गया है, Tonsilitis की प्रॉब्लम है, लेरेंजाइटिस, वो चाहे वो मोस्टली वायरल इन्फेक्शन होता है, लेकिन अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तब भी उसे ठीक करता है। इन्फ्लामेशन को ठीक करता है, वहाँ पर अगर सूजन है, दर्द है, अजीब सा सेंसेशन है, उसको ठीक करता है। और तीसरा ये एलर्जी, गले में अगर आपको एलर्जी हो गई है और गले में एलर्जी होने के कारण बार बार हॉर्सनेस, गला जो है वो भारी हो जा रहा है, गले में अजीब सा सेंसेशन बना रहता है, <clears throat> ऐसा <laughs> मतलब अंदर चुभन सी लगती है, तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो ये था इसका एक्शन। अब चलते हैं सीधा इसके सिम्टम्स की तरफ, लक्षण की तरफ। तो गले में इन्फेक्शन होने के कारण सबसे पहले बहुत ज़्यादा म्यूकस बनता है, गले में कफ बनता है। जब आप सुबह उठते हैं तो बहुत ज़्यादा कफ निकलता है और कफ काफ़ी स्टिकी रहता है, म्यूकस काफ़ी ज़्यादा बनता है और साथ ही साथ आपको हॉर्सनेस की समस्या है। तो अगर आपको एक्यूट throat Infection हुआ है, गला भारी हो गया है वायरल इन्फेक्शन के कारण, गले में अगर इरिटेशन होता है और एक चुभन से टिगलिंग महसूस होती है, इरिटेशन आपको महसूस होता है, इस तरह का आपको हमेशा लगता है कुछ चल रहा है, इस तरह का अगर सेंसेशन महसूस होता है, तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव। दोस्तों, गला बहुत ज़्यादा रफ हो जाता है और गले में कुछ अटका सा महसूस होता है, बहुत ज़्यादा रफ सेंसेशन महसूस होता है। कुल मिला के गले की पूरी समस्याओं के लिए ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। और जब हमारा गला रफ हो जाता है, उसमें कफ काफ़ी है, इरिटेशन हो रहा है, सेंसेशन हो रहा है, तो बार-बार कफ हम निकालते हैं, बार-बार कफ निकालने की कोशिश करते हैं, कुछ फंसा हुआ सा महसूस होता है और इसके कारण हम बार-बार इस तरह की आवाज़ निकालते हैं, हॉकिंग करते हैं बार-बार गले से। तो ये समस्या अगर आपको सुबह-सुबह होती है, हर दिन होती है, बहुत क्रॉनिक है, तो ये मेडिसिन आपके लिए रामबाण दवा है। ये याद रखिए, throat Infection, गले में कफ अगर आपको हमेशा बना रहता है तो ये दवा आपके लिए रामबाण दवा है। खासकर अगर क्रॉनिक एलर्जिक कंडीशन के कारण है तो इस दवा का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। एक्यूट में तो बहुत सारी Homeopathic medicine है, जैसे कि belladonna, aconite, hepar sulph, spongia tosta, लेकिन अगर क्रॉनिक में आपको इन सब दवाइयों से आराम नहीं लग रहा है तो आप इस दवा का, हेपेटिका का उपयोग ज़रूर करें। और लास्ट में अगर आपको हमेशा गले में कुछ अटका सा महसूस हो यहाँ पर और आपको उल्टी जैसा लगे, तब भी ये मेडिसिन बहुत ही अच्छी है। तो throat infection, allergic condition, Tonsilitis, pharyngitis के लिए ये दवा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसे आप दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, इसका मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं और इसे आप थर्टी सी एच पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। तो आप अगर हेपेटिका मदर टिंचर यूज़ करते हैं तो सबसे पहले लेके आना पड़ेगा होम्योपैथिक शॉप से, थर्टी एम एल की लेके आइएगा, शॉबे की, डॉक्टर रेकवेग की, एस बी एल की, जिस भी अच्छी कंपनी की आपको मिल जाए वो आप लेके आइए। आधे कप गुनगुने पानी में लगभग दस बूंद, दस से पंद्रह बूंद डालिए, गरारा करते हुए इसे हल्का हल्का पी लीजिए और दिन में दो से तीन बार इसका उपयोग करें। अगर क्रॉनिक है तो सिर्फ दो बार उपयोग करें, अगर एक्यूट है, अभी अभी हुआ है आपको गले में इन्फेक्शन, तो दो से तीन बार इसका उपयोग करें। साथ ही साथ आप हेपेटिका थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद दिन में तीन बार डायरेक्टली आप टंग में डालिए। ये भी आप होम्योपैथिक शॉप से ले आइएगा, दो बूंद दिन में तीन बार डालिए। इस दवा का उपयोग अगर एक्यूट कंडीशन है, मान लीजिए आपको throat Infection अभी हुआ है एक दो दिन में, तो आप तीन चार दिन तक उपयोग करें। इसके साथ आप बोनिंग हसन कफ कॉम्बिनेशन भी ले लीजिएगा, मेरा बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। दो बूंद दिन में तीन चार बार उसे भी ले लीजिएगा, बहुत बढ़िया दवा है। उसके लिए आप youtube पर सर्च करें बोनिंग हसन कफ कॉम्बिनेशन Drkirti vikram, आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर नहीं दूं तो आप सर्च कर लीजिएगा सिंपली, वो ज़्यादा आसान होता है। आ, फिर बोनिंग हसन कफ कॉम्बिनेशन लीजिए और साथ में ये दोनों 30 CH और मदर टिंचर में यूज़ करें, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक्यूट कंडीशन तीन चार दिन यूज़ करें। सब एक्यूट मतलब आपको एक महीने से समस्या है तो लगभग दस दिन यूज़ करें, और अगर क्रॉनिक कंडीशन है तो आप इस दवा का उपयोग लगभग एक से डेढ़ महीने तक यूज़ करें। बहुत सेफ और इफेक्टिव ये दवा है, इसे आप बिल्कुल ले सकते हैं। अच्छी दवा, बहुत बढ़िया मेडिसिन, आप ज़रूर यूज़ करें। थोड़ी सी ये ऐसी दवा है जिसके बारे में शायद आपने पहली बार सुना हो। अगर आप होम्योपैथी में बहुत आ, क्या कहते हैं नॉलेज रखते हैं आ, तो आपने ज़रूर इसका उपयोग किया होगा, लेकिन अगर आप उतना नहीं रखते हैं तो इसका उपयोग शायद आपने नहीं किया होगा। अगर आपने इसका उपयोग किया है और काफ़ी दिनों तक किया है, इसके रिजल्ट्स कैसे मिले आपको मैसेज सेक्शन में ज़रूर बताना है, फीडबैक ज़रूर देना है, उससे लोगों को फ़ायदा होता है। और यूज़ करने के बाद <laughs> ऐसे नहीं अभी से, ऐसा नहीं, यूज़ करने के बाद ज़रूर फीडबैक देना है। ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर आप मुझे बताइएगा, लाइक कर दीजिएगा तो पता चल जाएगा, लाइक ज़रूर करें। और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो subscribe करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बहुत अच्छा लगा हो तो शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों को, यारों को। और आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.